तो है गाइस क्रेजी गेमर इस बेक अनाधर एक्साइटिंग वीडियो एंड यह वाली जो वीडियो है ना अभी तक की मतलब मेरी सबसे बन अब दा वेस्ट वीडियो है क्योंकि इस वीडियो में भाई आप लोगों के इतने ज्यादा कमेंट आ रहे था ना इस वीडियो के लिए मतलब की आप मतलब की इतना अच्छे कैसे खेल लेते और आपके मतलब फर्स्ट रos कि आप लोग मतलब कि फाल्तु जो टीडियेम खेलते हो ना तो उसमें आप लोग को कैसे प्रेक्रिस करनी है आप लोग की हैडशोड की वो भी बताऊं को और क्या एक छीज बता जेता हो प्रूफ दिखा देता हूँ ठीक है मुझे डीन ने मेरा डीन और कम से कम फरसों के दिन मेरा मेरा ऐम आसिस्ट बंद करवाय था तो उसके बाद मैंने बहुत टेटेब्स खेलने के बाद हरेख गेम मतलब की एम हार रहा था ठीक हारने के प्रत क्या हुआ मिरे साथ मतलब इतना डिप्रेशन में चला गया मैं तो वहाई क्लें मिलेंग सब छोड़ दिया था देख सकतो नाम मम सब change कर दिये धर मेंने clan वगेरा सब कुछ छोड़ दिया था तो guys मुझे एक चीज पता लगी है अगर आप लोग aim assist अपना disable कर देते हो और आपका फिर भी aim अच्छा नहीं होता है तो जो मैं आपको एक मैं आपको वह गेंपले दिखाऊंगा और उसमें कमेंटरी भी कर दूँगा लेकिन एडिट नहीं करता हूं गेंपले बगेरा और नहीं वीडियो लेप्टॉप से एडिट करता हूं क्योंकि मेरे पास माइक नहीं है वोईस ओवर करने के लिए माइक है लेकिन वह सिर्फ मॉ जो में बात बता दूए चछ बात वो टीडियेम खेलो आप लोग क्योलीन आपके जो की फ्रेक्टिस होती है लेकिन आप मेन शून के और उसको सही करके जाना और एक लिल्ल बताऊ। उसको प्रैक्टिस रेगूलर करना कम से कम घ्यटे रेगूलर क्रैक्टीस एक्रफ और दो घंटा अपने मन से करना ठीक है मन से दिल से और करना ठीक है वो प्रैक्टिस तो चलो ज़्यादा आपका टाइम बरवाद नहीं करता हूं आज की इस कमाल की वीडियो स्टार्ट करते हैं ünd Chandler dit कृष गयम देखो इस गेम प्लै में जो मैं चीज कर रहा हूं ना देखो आप लोग सिर्फ गेम प्लै को ध्यान देना और जो मैं बात बता रहा वह उसको भी किchesदेना लेकिन आप लोग गेमप्ले को ज़्यान देना क्योंकि मैं इसमें ज्यादा तर भाई यह सबसे बेश्ट मेरा अभी तक का टीडेम का गेमप्ले क्योंकि इसमें मैं मतलब दो मेच खेले था अभी मैंने वीडियो बनाने से पहले ठीक है और दोनों में इतना अच्छा खेल र तो उसके जादा चांस बढ़ जाते हैं कि आप लोग वन वीवन फाइड में जीत जाओ क्योंकि आप लोग ने उसको मतलब आदा से जादा डेमेज तो आधा मत्से अधा से कम डिमेज देभी दिया एक हैडशोट में ठीक है तो आप समझ सकते हो कि आप लोग कितना जादा मतलब की close range fight जीत चुके हो थी कर तो guys आप लोग को बस यह ध्यान देना रहेगा कि आप लोग को बस head जो अपना crosshair है जो आपको crosshair है ना उसको आप लोग को head पर ले जाना है ठीक है इसके बाद मैं आप लोग को एक ऐसा drill बताऊंगा जिसमें आप लोग को सिर्फ guys headshot की ही practice होगी और एक ऐसी चीज बताऊंगा crosshair का color जो रहता आपको उसको change करना पड़ेगा जब जाकर आपका कुछ होगा अगर आप लोग white में अभी तक white crosshair में खेलते हो तो guys उससे क्या होता है कि आप लोग मतलब की आप लोग का जो color रहता है वो white रहता है अगर आप लोग classic भी खेलते हो तो उसमें white color जादा मिलता है ठीक है इसलिए आप लोग को क्या करना रहेगा red रख लो या black color रख लो आप लोग का crosshair का जैसे कि अभी आप लोग देख सकते हो जो अपनी sensitivity बता ते ना वो अपनी sensitivity नहीं बताते हैं जो इन बातों का द्चेन ऋ》 और रहा ही हो होť आप लोग स्थीप्स बता रहा होो जो कि कि आप लोग को headshot को मैं मतलब headshot में मतलब मदद करेगी ठीक और आपको देखी रहा होगा guys कि मैं हर बंदे को मार रहा हूं तो एक या दो headshot तो लही रहा हूं हर एक enemy में एक-एक headshot तो में लही रहा हूं कैसे लह रहा हूं उसकी भी मैंने बहुत practice करी और am assist इसे प्रेक्टिस करनी है तो कैसे क्या करनी है वह भी बताओंगा आज इस वीडियो में तो वस्वीडियो का प्लोग फूल देखो यार काफी माब आपको मज़ा आने वाला है तो देखो सबसे में चीज में आपको एक चीज बताता हूं आप क्या करो कि आप PUBG माल में जाओ अपने आपको सबसे पहले अपना M Assist को disable करो ठीक है M Assist को disable करने के बाद और जो अपना controls रहता है आप लोग का अगर आप लोग 4 finger खेलते हो तो आप लोग को करने का एक fire button आप लोग अपने राइट थमपे रख लो जैसा कि मैंने अभी रखके रखा है तो उसे क्या होता है कि आप लोग का headshot लगने के chances बहुत ज़्यादा रहते और आपके reflex जो रहते हैं बहुत ज़्यादा fast हो तो अभी आप लोग को यह बाते जो हैं गाइस बहुत मतलब की अजीपसी लग रही होगी कि भाई हर कुछ बता रहा है क्या बता रहा है क्या नह ज़्यादा आप लोग को time बरवाद नहीं करते हैं बस आप लोग यह देखी लो अब यह खतम ही होने वाला है तो भाई देखी लो ठीक है और जो भी बंदे बोलेंग भाई यह नूब बंदे आ रहे हैं ऐसा वेसा ठीक है तो भाई नूब बंदे नहीं है ठीक है एस स्टा 6 ठीक है ज्यादा बगवास नहीं करूंगा आप चलते सीधा ट्रेनिंग मोड में सो गाइस आचुके हम लोग अपने जो है ट्रेनिंग राउंड में और यह मैं रिकोर्ड कर रहा हूं होनर प्ले से इसलिए मैं आपको ड्रिल्स करके नहीं दिखा सकता क्योंकि इस मोबाल म होन में चलता 40 fps गेंल और मैं खैलता हूं 60 fps में ठीक है इसलिए मैं बइस में आप लोग को यह कहल के नहीं दिखा सकता घी रहता है और एक व्म मैं आपको बताता हू यह रिल गाइस टीके यह ड्रिल की प्रैक्टिस करो और ज़्याद से का प्रिक्ट्टिस करो कि आपका जो है आपका जो A.M. is आपको जो aim लगे वो लगे सीधा यहां पर सीधा यहां पर आई औरही गड़ा देख रहं कहें इहां यहां पर ज्याद़ पर देखो कि यहां पर आप अपलोग कहां लगे का एम ठीक है इन सारों को आप लोग को 40 ही जोली में इस टिके और नहीं कर सकता क्योंकि आपको पता है रिजन कि मैं iPhone में खेलता हूं Android में नहीं खेलता और इसमें 60 days चलता है तो गैस समझ सकते हो बाई कोई भी 60 एपय fast क्यों खेलता जो बंदा वो नहीं खेल سकता है दूसरे device में थीक आnd तो यही थे कुछ ड्रिल्स और एक उर्ड ड्रिल्स मैं आपको बताता हूँ बॉन बॉनस ड्रिल्स है ठीक है यह रही देखो यह वाला ड्रिल्स की एसी प्रेक्टिस करो ठीक है 100 परसेंट आपका गेंप्लेग इंप्रूव होगा आपका एम अच्छा होगा और आपके हैट् ऑज बढ़ा को थो सीखने को मिला या होगा फिके तो आइशक जास की यह विडियो की पसंद्वश्च करा दो चैनल को अबस्क्राइब करो और रहुत्य गेमिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को बेल को ओल पे कर लो ठीक है सो मिलते हैं आपको इस दोड़े मैं जब तक लिए गाइस थेंक्स वर वाचिन